वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियोस में हम Class 5 का math डिस्कस करने वाले हैं, जो कि लेसन 2 का है। और ये वीडियो जो है Part-4 होने वाला है, यानी इस लेसन का 3 वीडियोस आपके chainal pe अपलोड कर दिया गया है। आप लोग chainal पे जाइएगा, वहाँ पे जा कर के आप लोग प्लेलिस्ट में जाइएगा, ठीक है, वहाँ पर आपको सारा वीडियो मिल जाया करेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियोस में हम देखते हैं, यानी आज की क्लास में हम सीखेंगे शब्दों में लिखना। आपको कहा गया है शब्दों में लिखना। ये वाला सवाल देखिए, आपको कहा गया है शब्दों में लिखना। तो शब्दों में किस प्रकार से लिखा जाता है वो हम बताएंगे, और आप लोग जैसे जैसे हम लिखते जाएंगे वैसे वैसे आपको अपने कॉपी पे या फिर बुक पे नोट करते जाना है, क्योंकि ये तुरंत मिट जाया करता है, ठीक है ना। तो मैं जैसे जैसे लिखूंगा वैसे वैसे आपको लिखते तुरंत जाना है, देरी नहीं करना है, क्योंकि ये मिट जाया करता है। तो आप लोग जो वीडियोस देख रहे हैं तो जल्दी से आप लोग कॉपी कलम लेकर के बैठ जाएं और लिखना शुरू करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सवाल में कहा गया है कि इनको शब्दों में लिखे, यानी कि देखिए पहले ऊपर वाला में हम लोग जो क्या किए थे अंकों में लिखे थे, हिंदी में दिया गया रहता था उसे हम लोग ganit में लिखा करते थे। अब क्या करना है, आपको नंबर्स में दिया हुआ है, आपको हिंदी में लिखना है, यानी शब्द में लिखना है। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ जो लिखा गया है आपको इसको पढ़कर पहचानना होगा कि ये है कितना, ठीक है। तो इसको पढ़िए, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार। देखिए हज़ार पे जाके रुका तो एक हज़ार है, एक हो गया तो एक हज़ार कहेंगे, और लास्ट में एक है तो एक हज़ार एक है। तो आप यहाँ पे सिंपल यहाँ पे इस तरह से एक हज़ार एक, एक हज़ार एक लिख दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए इस वाले को देखते हैं। इस वाले में देखिए क्या क्या है, इसको गिनते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार। तो हज़ार पे रुका तो किस पर है, दो पे है, तो दो हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे दो हज़ार, क्या लिखेंगे, दो हज़ार। अच्छा यहाँ पे देखिए लास्ट में क्या है, बीस है, तो दो हज़ार बीस, ठीक है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया आप लोगों को। तो जल्दी जल्दी से नोट करते रहिए क्योंकि ये मिट जाएगा तुरंत। चलिए ये वाला को देखते हैं। इस वाले को देखिए, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हज़ार पे जाके रुका तो हज़ार कितना है, चार है, तो हम लोग यहाँ पे चार हज़ार लिखेंगे, ठीक है, चार हज़ार लिख दिए। और फिर क्या है, साठ और सात सड़सठ है, तो यहाँ हम लोग लिखेंगे सड़सठ, ठीक है ना, ठीक है। तो चार हज़ार सॉरी चार हज़ार पाँच सौ सड़सठ होगा यहाँ पे। एक बार फिर से इसको हम इरेज करते हैं, ठीक है ना, चार हज़ार पाँच सौ भी है, अभी हम आपको क्लियर कर देते हैं। देखिए करना क्या है आपको, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका क्या है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार। हज़ार का मतलब क्या हुआ, चार पे रुका तो यहाँ पे हो गया आपका चार हज़ार, ठीक है।
चलिए चार हज़ार हो गया। आप फिर से गिनिए, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा का मतलब होता है सौ, तो सौ किस पे जाकर रुका है, पाँच पे, तो पाँच सौ लिखना होगा यहाँ पे, ठीक है ना, पाँच सौ, पाँच सौ लिख दिए। अब कितना है, सड़सठ है, तो यहाँ पे आप सड़सठ लिख दीजिए, ठीक है ना। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। जल्दी से ऐसे नोट कर लीजिए क्योंकि यह मिट जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा ये वाला को देखिए, इसमें हम लोग गिनेंगे इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हज़ार किस पे आकर लिखा, आठ पे, तो आपको लिखना होगा वहाँ पे आठ हज़ार। क्या लिखेंगे, आठ हज़ार, आठ हज़ार लिख दीजिए। फिर गिनिए इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ, इकाई दहाई सैकड़ा नौ पे रुका तो नौ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नौ सौ, नौ सौ। अच्छा ये कितना हो गया, उन्नासी, है ना, उन्नासी, तो आठ हज़ार नौ सौ उन्नासी। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया आप लोगों को। तो जल्दी से इसे अपने कॉपी पे नोट कर लीजिए, फिर हम अगले सवाल पे चलते हैं। चलिए देखिए हमारा जो अगला सवाल है, इस सवाल में क्या कहा जा रहा है, इस सवाल में आपको कहा जा रहा है दिए गए अंकों से, क्या कह रहा है इस सवाल में, कह रहा है आपको दिए गए अंकों से सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाना है। यानी आपको पाँच आठ दो ये नंबर्स दिया गया है, आपको इससे सबसे बड़ा बनाना और सबसे छोटा भी बनाना है। तो देखिए आपको करना क्या है, अगर सबसे बड़ा बोलेगा ना तो बड़ा से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना, सबसे बड़ा बोलेगा तो बड़ा से स्टार्ट करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आपको पहले हम समझा देते हैं, ठीक है। यदि मान लीजिए आपके पास एक है और दो है, ये दो नंबर आपको दिया गया है, आपको कहेगा कि सबसे बड़ा नंबर बनाइए इससे, तो आप क्या कीजिएगा, हम क्या बोले, अगर बड़ा बोलेगा तो बड़ा नंबर आगे कर दीजिएगा, छोटा नंबर उसके पीछे कर दीजिएगा, सबसे बड़ा इक्कीस बना। अगर आपको बोलेगा सबसे छोटा बनाइए तो छोटा से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखिए बारह बना, उम्मीद है आपको समझ में आ गया। तो बड़ा बोलेगा तो बड़ा से स्टार्ट करना है, छोटा के तरफ जाना है, छोटा बोलेगा तो छोटा से स्टार्ट करना है और बड़ा के तरफ जाना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए पाँच आठ दो से बोला तो सबसे छोटी संख्या बनाना है, पहले क्या बनाना है, सबसे छोटी। तो सबसे छोटी में हम लोग क्या लिखेंगे बताइए। हम लोग पहले देखिए क्या काम करते हैं ना, आ, सबसे पहले हम लोग छोटी वाली को भरते हैं, ठीक है। तो सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए बोल रहा है, तो सबसे छोटी में आप लिखिए, छोटी से स्टार्ट करना है, दो पाँच आठ, ठीक है। छोटी से स्टार्ट करना है, जीरो तीन पाँच, फिर स्टार्ट कीजिए जीरो दो चार आठ, फिर क्या है एक नहीं, एक नहीं, फिर जीरो दीजिए यहाँ पे, दो जीरो है, फिर एक, फिर दो, ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। इस तरह से आप लोग भर लीजिए। इसके बाद करना क्या है, सबसे बड़ी संख्या बनाना है। बड़ी संख्या बनाने के लिए कहा गया तो बड़ा से स्टार्ट करेंगे, पहले आठ लिखिए, फिर पाँच लिखिए, फिर दो लिखिए, ठीक है। अच्छा फिर क्या लिखिए, पाँच लिखिए, फिर तीन लिखिए, फिर जीरो लिखिए, फिर क्या लिखिए, आठ लिखिए, फिर चार लिखिए, फिर दो लिखिए, फिर जीरो लिखिए। उसके बाद आखिरी में क्या हो जाएगा, दो एक जीरो जीरो। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया है। समझ में आ गया तो जल्दी से इसे वीडियो रोक कर नोट कर लीजिए, फिर इसके बाद हम लोग नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा। नेक्स्ट सवाल में आपसे कहा जा रहा है जोड़ने के लिए। क्या कहा जा रहा है? जोड़ने के लिए। तो सबसे पहले हम दो दो करके जोड़ते हैं, आप लोग भी ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे क्या है, छः और एक, छः और एक मिल करके कितना हो जाएगा, सात। और सात और पाँच, सात और पाँच मिल करके क्या होगा बच्चों, सात और पाँच मिल करके हो जाता है बारह। तो बारह का हम लोग यहाँ पे दो लिखेंगे, एक जो बचे जाएगा वो इस बगल वाले पे चढ़ा जाएगा। ठीक है, तो पाँच और एक छः और सात छः मिल के फिर से क्या हो गया, तेरह। तो तेरह का फिर हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, तीन, तीन लिखेंगे और फिर एक जो बच गया उसको बगल वाले में चढ़ा दीजिए। तो छः एक सात और एक मिल करके कितना हो गया, आठ। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। चलिए अब इस वाले को देखते हैं हम लोग। इस वाले में क्या करना है आपको, सात और एक मिला के लिखे दिए आठ, नौ और, चलिए इसे फिर से जोड़ते हैं एक बार हम लोग। सात और एक मिला के जो कि आठ, नौ और दो क्या हो जाएगा, ग्यारह। तो ग्यारह का आपको एक लिखना है, ग्यारह का एक, एक जो बच जाएगा उसको बगल वाले पे चढ़ा दीजिए। अब आठ और एक नौ और तीन मिल करके कितना हो गया, बारह। बारह का दो लिखिए, फिर एक बचेगा, फिर उसको बगल वाले पे चढ़ाइए, तीन एक चार और चार मिला के कितना हो गया, आठ। तो उम्मीद करते हैं कि बच्चों आपको आज का ये क्लास बिल्कुल पसंद आया। क्लास पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल रंग का जो सब्सक्राइब का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए। इससे होगा यह कि जब भी आप लोगों के लिए कोई भी वीडियोज़ बनेगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.